competition academy के यूट्यूब पोर्टल पे आपका स्वागत है। आशा करते हैं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। इस समय दो दो उपन्यास दिए जा रहे हैं। एक यूपी हायर के पाठ्यक्रम में, यूपी एच ई एस सी के पाठ्यक्रम में जो उपन्यास लगे हैं उन्हें एक दिया जा रहा है। एक यूजीसी नेट और छत्तीसगढ़ असिस्टेंट प्रोफेसर इनके पाठ्यक्रम में जो लगा है, तो तमस उपन्यास दिया गया जो यूजीसी नेट में भी है, CGAP में भी है। यूपी एच ई एस सी में भूले बिसरे चित्र दिया गया, भूले बिसरे चित्र उपन्यास दिया गया। तो इस तरीके से दो दो उपन्यास दिए जा रहे हैं। सुबह पीडीएफ दिया जाता है, दोपहर में लेक्चर दिया जाता है। कई लोग कहते हैं सर डेमो के लिए कोई लेक्चर दे दीजिए, तो स्पेशल डेमो के लिए नहीं दिया जाता है, एक आध वीडियो पब्लिश किया जाता है। इसे ही आप डेमो समझ सकते हैं जिसे आप देख रहे हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको भी डेली पीडीएफ नोट्स, डेली ऐसे ही वीडियो लेक्चर, detail video lecture और फिर इसी पर आधारित लाइव कक्षा में प्रश्न, अगर ये पूरा बैच आपको चाहिए CGAP के लिए, यूपीएचएससी के लिए, यूजीसी नेट के लिए, एमपी सेट के लिए, तो आप ज़रूर इस नंबर पर जुड़ सकते हैं। फ़ोन करके फीस और सारी जानकारी ले सकते हैं। अभी छूट चल रहा है, तो नंबर लिख लीजिए अस्सी बावन अट्ठावन चार डबल जीरो चार। यहाँ पर देखिए ये नंबर लिखा हुआ है, इस नंबर को आप लिख लें, इस पर फ़ोन करके और सारी जानकारी आप ले सकते हैं। तो चलिए बात करेंगे भीष्म साहनी के तमस उपन्यास की। उससे पहले भीष्म साहनी की बात करेंगे, जिनका जन्म 1915 ईस्वी के रावलपिंडी पाकिस्तान में हुआ। उस समय रावलपिंडी विभाजन से पहले की बात है, पाकिस्तान रावलपिंडी जो भारत में था, पहले भारत पाकिस्तान एक था, विभाजन के बाद रावलपिंडी उधर हो गया। उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में से ईस्वी से उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी तक नई कहानियाँ नामक पत्रिका का संपादन इन्होंने किया। भीष्म साहनी को हिंदी साहित्य में प्रेमचंद की परंपरा का अग्रणी लेखक माना जाता है। वो मानवीय मूल्यों के लिए हिमायती रहे और उन्होंने विचारधारा को अपने ऊपर हावी हावी नहीं होने दिया। वामपंथी विचारधारा के साथ जुड़े होने के साथ साथ वो मानवीय मूल्यों को कभी आंखों ओझल नहीं करते थे। भीष्म साहनी के प्रमुख उपन्यास झरोखे उपन्यास, कड़ियाँ, तमस, बसंती, मैया दास की माड़ी, कुंतो, नीलू नीलिमा नीलोफर, जय हिंद की सेना, तो ये उपन्यास भीष्म साहनी के हैं। कल शायद गलती से तमस उपन्यास मैंने शायद बहत्तर बता दिया था, उसी पर एक लोग का मैसेज आ रहा है, फ़ोन आ रहा है, सर आपने तो यहाँ गलत बता दिया। भाई पीडीएफ में लिखा है उस पर ध्यान दीजिए, पीडीएफ में तो नहीं गलत है, मानवीय भूल हो सकती है, हमसे आपसे सबसे मानवीय भूल जरूर हो सकती है, आदमी कोई कंप्यूटर नहीं है। तो झरोखे उपन्यास उन्नीस सौ सड़सठ, कड़ियाँ सत्तर, तमस तिहत्तर, बसंती अस्सी, तो इस तरीके से ये सब उपन्यास दिए गए हैं। इनमें से अगर झरोखे उपन्यास की बात करें तो ये झरोखे उपन्यास किस शैली में है, क्या पता है आपको?
अगर नहीं पता है तो ज़रूर ध्यान दें, आत्मकथात्मक शैली में है। मैं बार बार इस चीज़ को कहता हूँ कि वीडियो लेक्चर जब भी देखने बैठिए, कॉपी पेन लेकर बैठिए। बहुत सारी चीज़ें पीडीएफ में नहीं होती हैं, समझाई जाती हैं, बताई जाती हैं, उन्हें आप लिखते चलें। और जब तक आप लेक्चर देखोगे नहीं, चीज़ों को बताया जाएगा, उसे लिखोगे नहीं, आप ऑफलाइन में होते तो क्या ना लिखते, तब भी आपको लिखना पड़ता। ऐसा नहीं कि ऑफलाइन में जाएंगे और लेक्चर सुनेंगे चले आएंगे, आपको लिखना नहीं पड़ेगा, तब भी लिखना पड़ेगा। तो मैं ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों को समान ही मानता हूँ। तो झरोखे उपन्यास जो कि आत्मकथात्मक शैली में है, इसमें भीष्म साहनी के जन्म से लेकर यौवन काल तक का वर्णन है। यानी जो लेखक है झरोखे में, उसमें जो दिया गया है वो यौव जन्म से लेकर यौवन काल तक, जन्म से यौवन काल तक, यौवन काल तक है। तमस उपन्यास को तो आप जानते ही, साहित्य अकादमी पुरस्कार मिल चुका है 1975 में, 1975 में मिल चुका है। इसके अलावा बसंती उपास उपन्यास है जो कल मैंने कराया है, यूपीएचएससी के पाठ्यक्रम में है। मैया दास की माड़ी, जिसमें कि तीन पीढ़ियों का वर्णन है, तीन पीढ़ियों की बात की गई है मैया दास की माड़ी में, और कुल 80 वर्षों की कथा दिखाया गया है मैया दास की माड़ी में। मैया दास की माड़ी में कुल 80 वर्षों की कथा दिखाया गया है, तीन पीढ़ियों का जिक्र है। तो ये इनके उपन्यास हैं। भीष्म साहनी के प्रमुख नाटकों की बात करें तो हानूस है, कबीरा खड़ा बाजार में, माधवी, मुआवजे, रंग दे बसंती चोला, आलमगीर, ये इनके नाटक हैं। इनका पहला नाटक जो हानूस है 1977 में जो प्रकाशित हुआ, इसमें विषय वस्तु की बात करें तो महादेवी वर्मा, हानूस में भीष्म साहनी ने महादेवी वर्मा द्वारा दिखाई गई मीनारी घड़ी, दिखाई गई मीनारी घड़ी और उसकी कथा को आधार बनाकर हानूस नाटक लिखा गया है। हानूस नाटक ध्यान रखिएगा। भीष्म साहनी की कहानियों की बात करें तो ये इनकी कहानियां हैं, कहानी संग्रह है, भाग्यरेखा, पहला पाठ, भटकती राग, पटरियां, वांगचू, शोभा यात्रा, निशाचर, पाली, तो ये सब भीष्म साहनी की कहानियां हैं। वैसे वांगचू कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। वांगचू में आप देखेंगे ग्यारह कहानियां संकलित हैं। इसके अलावा भीष्म साहनी की दो कहानी आपके पाठ्यक्रम में है। अमृतसर आ गया, जो कि पटरियां कहानी संग्रह में संकलित है। चीफ की दावत पहला पाठ कहानी संग्रह में संकलित है। कथाकार के रूप में भीष्म साहनी जी पर यशपाल और प्रेमचंद की गहरी छाप है। ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है कि किसका छाप माना जाता है, भीष्म साहनी पर किसका छाप माना जाता है।
तो यशपाल और प्रेमचंद, उनकी कहानियों में अंतर्विरोधों के जीवन के द्वंद्वों, विसंगतियों से जकड़े मध्य वर्ग के साथ ही निम्न वर्ग की जिजीविषा और संघर्ष को उद्घाटित किया गया है। जनवादी कथा आंदोलन के दौरान भीष्म साहनी ने सामान्य जन की आशा, आकांक्षा, सुख, दुख, पीड़ा, संघर्ष, विडंबनाओं को अपने उपन्यास से ओझल नहीं होने दिया। भीष्म साहनी जी स्वतंत्रता के बाद स्वतंत्रता के बाद हिंदी कथा साहित्य की प्रगतिशील परंपरा, स्वतंत्रता के बाद जो प्रगतिशील परंपरा थी, प्रगतिशील परंपरा के बहुचर्चित कथाकार हैं भीष्म साहनी। प्रगतिशील कम, भले ही प्रगतिशील युग के प्रगतिशील परंपरा के चर्चित कथाकार हैं, लेकिन ये प्रगतिवादी कम है, प्रगतिशील ज़्यादा है। समाज के मध्य वर्ग और निम्न वर्ग के जीवन की छानबीन करने में वे सफल रहे हैं। वे अपने उपन्यासों और कहानियों के माध्यम से आधुनिक मानव आधुनिक मानव को युगबोध के साथ दायित्वशील और कर्मरत मनुष्य की निर्मित का उद्बोधन दिया है। कृष्णा सोबती ने भीष्म साहनी पर हसमत की नज़र में ग्रंथ की रचना की। भीष्म साहनी ने कहा है कि बदलते परिवेश में मनुष्य और समाज के जीवन में पाए जाने वाले अंतर्विरोधों को महसूस कर पाना ही मेरी नज़र में आधुनिकता है। तो आधुनिकता को कृष्ण, भीष्म साहनी ने क्या कहा है या आधुनिकता की क्या परिभाषा दी है भीष्म साहनी ने, ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब इसके बाद जो आपके पाठ्यक्रम में है तमस उपन्यास, उसकी संक्षिप्त कथा देखते हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस के मार्च अप्रैल में हुए भीषण सांप्रदायिक दंगे के पाँच दिनों की कहानी है। यानी ये जो उपन्यास है तमस उपन्यास, यह तम, तमस उपन्यास की विषय वस्तु किस वर्ष की है? तो उन्नीस सौ सैंतालीस। कितने दिनों की कहानी है? पाँच दिनों की कहानी है। वैसे अगर बाई the way यह पूछा जाए कि तमस उपन्यास किसको समर्पित है, तो बलराज जी के लिए। भीष्म साहनी ने बलराज जी को यह तमस उपन्यास समर्पित किया है। और यह उपन्यास जिसमें कि कुल अध्यायों की संख्या 21 है, यह भी पूछा जाता है कि इसमें कुल अध्यायों की संख्या कितनी है। इस उपन्यास के पात्र कुछ इस प्रकार है, जैसे वानप्रस्थ जी हैं, मुराद अली हैं, नत्थू हैं, जरनैल है, हरनाम सिंह हैं, रिचर्ड बख्शी जी, लीजा, बंतो, राजो, शहनाज, ये सब इसमें पात्र हैं। इन पात्रों में आप देखेंगे कि कभी-कभी यह भी पूछ लिया जाता है कि इसमें पति पत्नी का जोड़ा कौन सा है।
तो हरनाम सिंह जो हैं, हरनाम सिंह की पत्नी है बंतो। यह बंतो की पत्नी कौन है? हरनाम सिंह है। एक नाम और लिख लीजिए, फातिमा। फातिमा किसकी पत्नी है? तो शाहनवाज की पत्नी है फातिमा। शाहनवाज की पत्नी है फातिमा, ध्यान रखिएगा। एक और पात्र है रघुनाथ, नाम लिख लीजिए, रघुनाथ। रघुनाथ की पत्नी कौन है? जानकी। रघुनाथ की पत्नी है जानकी। तो ये सब पूछे जाते हैं, इसलिए इनको ध्यान रखना बहुत ही जरूरी है। इसके अलावा एक पात्र का नाम और लिख लीजिए, देवदत्त। देवदत्त, क्योंकि देवदत्त का एक कथन पूछा जाता है। देवदत्त कहता है मध्य वर्ग के लोग हैं, पुराने संस्कारों का हम पर गहरा प्रभाव है, मजदूर वर्ग के होते तो हिंदू मुसलमान का सवाल तुम्हें परेशान नहीं करता। तो ये देवदत्त का कथन है। इसीलिए कहते हैं कि पीडीएफ में सारी चीज़ें नहीं है, बार बार कहते हैं और समझाते हैं, इस पर जरूर आप ध्यान दें, कॉपी पेन लेकर बैठें। गोपाल राय ने इस उपन्यास के बारे में कहा है कि तमस उस अंधकार का द्योतक है जो आदमी की इंसानियत और संवेदना को ढक लेता है, उसे हैवान बना देता है। उपन्यासकार के रूप में भीष्म साहनी को स्थापित करने वाला उनका उपन्यास तमस ही है, जिसके तहत सांप्रदायिकता को पूरी तरीके से उठाया गया है। इसमें स्वतंत्रता से पूर्व पंजाब में हुए सांप्रदायिक दंगों और उसकी, उससे जुड़ी क्रूरताओं का अंकन है। इसमें भीष्म साहनी जी ने केवल सांप्रदायिकता का विश्वसनीय चित्रण ही नहीं किया है, बल्कि उन कारणों की भी तलाश की है जो देश के विभाजन और सांप्रदायिकता के मूल में थे। तमस नाम ही उस अंधकार का द्योतक, द्योतक करता है जो आदमी के भीतर के इंसानियत और संवेदना को ढक लेता है और मनुष्य को हैवान बना देता है। भीष्म साहनी ने इस उपन्यास में दिखाया कि आज़ादी के पूर्व के ये दंगे आकस्मिक नहीं थे, बल्कि इसके पीछे एक पूरा सुनियोजित तंत्र काम कर रहा था। सुनियोजित तंत्र काम कर रहा था, तभी तो देवदत्त ने कहा है, तभी तो देवदत्त ने कहा कि हम मध्य वर्ग के लोग हैं, पुराने संस्कारों का हम पर गहरा प्रभाव है, मजदूर वर्ग के होते तो हिंदू मुसलमान का सवाल तुम्हें परेशान नहीं करता। और इस उपन्यास में स्पष्ट रूप से दिखाया गया कि सांप्रदायिकता की आग फैलाने में ब्रिटिश शासन और राजनीतिक स्वार्थ से प्रेरित हिंदू मुस्लिम दोनों धर्म के चंद लोगों की साजिश है, राजनीतिक धर्म से प्रेरित। जब राजनीतिक धर्म की प्रेरित से प्रेरित है, तभी तो जर्नैल का कहना है, तभी तो जर्नैल कहता है कि महात्मा गांधी की तरह मैं भी कहता हूँ कि पाकिस्तान मेरी लाश पर बनेगा। हम एक हैं, भाई भाई हैं, हम मिलकर रहेंगे। और जब बवाल होता है तो ये लोग बलबा होता है, अलग हो जाते हैं। मारा जाता है मजदूर वर्ग, गरीब वर्ग, निम्न वर्ग। तो जर्नैल कहते तो ये राजनीतिक स्वार्थ से प्रेरित है। तभी तो जर्नैल ने कहा, जर्नैल कथन ध्यान रखिएगा। इसीलिए मैं बार बार कहता हूँ कि कथन जो बताया जाए उस पर भी ध्यान रहे आपका, कि महात्मा गांधी की तरह मैं भी कहता हूँ कि पाकिस्तान मेरी लाश पर बनेगा। सिर्फ इतना पूछा जा सकता है कि पाकिस्तान मेरी लाश पर बनेगा, किसका कथन है? सिर्फ इतना दिया जा सकता है। तमस उपन्यास में यह कथन किसका है कि पाकिस्तान मेरी लाश पर बनेगा? तो जर्नैल ने कहा है। इस उपन्यास में दंगे का सर्वप्रथम प्रारंभ कहाँ होता है? तो नूरपुर तहसील से होता है। जब सन 36 में फसाद एक बार हुआ था तब घड़ियाल लगाया गया था। इस उपन्यास में रिचर्ड यहाँ का शासन तंत्र संभालते हैं, उनकी पत्नी लीजा हैं। जब दंगे होते हैं तो लीजा कहती है कि अगर 103 गांव जल जाए तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता। तो कितने गांव जलने की बात हो रही? 103 गांव। कौन कह रही है? लीजा कह रही है। रिचर्ड्स का कहना है कि अगर प्रजा आपस में लड़े तो शासन को किस बात का खतरा है। वैसे जो रिचर्ड्स हैं वो इतिहास का विद्यार्थी है और पुरातत्व प्रेमी है। लीजा और रिचर्ड के बीच कटुता भी आ जाती है। भले ही वो उसको घुमाने लेकर जाते हैं बाग में, और बाग में फिर लार्क पक्षी मिलता है जिसे आप चकवा पक्षी कहते हैं, उसकी आवाज़ सुनते हैं। लेकिन बाद में देखते हैं कटुता आ जाती है। कटुता इसलिए आ जाती है कि जीवन, लीजा जीवन का आनंद लेना चाहती है और रिचर्ड बुद्ध की प्रतिमाओं में खोया रहता है, बुद्ध की प्रतिमाओं में खोया रहता है। यहाँ भारत के ब्राउन आंखों वाले लोगों के लिए रिचर्ड्स ने कहा है कि आवारा कुत्ते बीमारी फैलते हैं, हड़क जाते हैं तो काट खाते हैं, तुम कोई सा काम चुन लो जिसमें तुम्हारी रुचि हो। दंगे की शुरुआत अंग्रेज अफसरशाही के इशारे पर मुराद अली द्वारा नत्थू से सुअर मरवाकर मस्जिद, आ, मस्जिद की सीढ़ियों पर डलवा दिया जाता है, जिसके बाद उपजे विश्वास, आशंका और धर्मोन्माद से सैकड़ों साल से साथ साथ रहने वाले, एक ही मोहल्ले में रहने वाले अलग अलग धर्म के लोग आपसी सहिष्णुता, भाईचारा, प्रेम व्यवहार सब के सब उनके धरे रह जाते हैं। बचता है तो सिर्फ सांप्रदायिकता, अमानवीयता का एक नंगा चेहरा जिसको जिंदा रखकर अंग्रेज स्वयं बनाए रखने की, स्वयं बने रहने की जुगत करते हैं। आप देखेंगे कि मुराद अली के कहने पर नत्थू एक सुअर की हत्या करता है और सुअर को केलों वाली मस्जिद की सीढ़ियों पर फेंक दिया जाता है। कौन फेंकने लेकर जाता है? तो कालू। ध्यान रखना, कौन फेंकने जाता है? तो कालू।
तो जब यहाँ पर दंगे होते हैं, हाँ, सुअर को केलो वाली मस्जिद की सीढ़ियों पर फेंका जाता है कि कालू के द्वारा। सुअर मारने के लिए नत्थू को पाँच रुपए दिया गया था मुराद अली के तरफ से, और इस उपन्यास में निहंग सिंह की हत्या करके उनकी लाश को गुरुद्वारे के निकट फेंक दिया जाता है, जिससे बलवा और बढ़ जाता है। इकबाल सिंह को विवश होकर मुसलमान तक बनना पड़ता है। हरनाम की पुत्री जसवीर कौर है। यहाँ पर जब निहंग सिंह की हत्या करके लाश गुरुद्वारे के पास फेंक दिया जाता है तो आप देखेंगे रणबीर है, रणबीर रणबीर इस दंगे में अपने आप को शिवाजी की भूमिका में देखता है। शिवाजी, ये आपके लिए भी बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है कि तमस उपन्यास में कौन है जो अपने को शिवाजी की भूमिका में देखता है, तो वह है रणवीर। इस दंगे में हिंदू या मुसलमान दोनों ही ओर से कोई नेता नहीं मरता है। मैंने पहले ही कहा कि राजनीतिक स्वार्थ से प्रेरित है, कोई नेता इसमें नहीं मरता है। फतेह चंद की ताल पर काम करने वाले मजदूर कश्मीरी हत्तो गली गली दूध बेचने वाला मियाँ हरभजन सिंह, इकबाल सिंह, ये सब तबाह होते हैं। सैदपुर जैसे गांव में जहां के पुरुष यदि मारे जाते हैं तो स्त्रियां बच्चों को लेकर कुएं में कूद जाती हैं। स्त्रियां बच्चों को लेकर कुएं में कूद जाती हैं। सैदपुर गांव में 27 महिलाएं कुएं में कूदकर अपनी जान दे देती हैं। कितनी महिलाएं? तो 27 महिलाएं। लाखों घर बेघर हो, लाखों लोग बेघर हो जाते हैं। तो इतनी बड़ी अमानवीयता और क्रूरता भरी भरी घटना को वर्णित करते हुए बीच बीच में भीष्म साहनी ने मानवीय संवेदना और इंसानियत की झलक भी दिया है। एहसान अली की घरवाली जो राजो है या करीम खान जैसे नेक आदमी हैवानियत के सारे दबाव को झेलते हुए मानवीयता को भी बनाए रखते हैं। एक तरफ उधर हरनाम सिंह है, हरनाम सिंह उसका भी आप देखें, कहता है कि जिसके सिर ऊपर तू स्वामी सो दुख कैसे पाओ। ईश्वर को रट रहा है, ईश्वर को याद कर रहा है हरनाम सिंह। और हरनाम सिंह जब अपनी पत्नी के साथ घर से निकलता है तो कहता है कि जिसके सिर ऊपर तू स्वामी सो दुख कैसा पावे, यानी हे स्वामी जिसके सिर पर तुम्हारा हाथ है वो कैसे दुख पा सकता है। तो ये कौन कहता है? हरनाम सिंह कहता है। हरनाम सिंह और जब उनकी पत्नी बंतो साथ में निकलती हैं तो उनका पालतू पक्षी है, उस पालतू पक्ष पालतू पक्षी को भी लेकर चलते हैं साथ में। और वो पालतू पक्षी कौन है? मैना। हो सकता है बहुत सारे लोगों को ना पता हो कि पालतू पक्षी का क्या नाम था।
और ये हरनाम सिंह किसके किसके यहाँ शरण लेते हैं? तो हरनाम सिंह दो लोगों के यहाँ शरण लेते हैं। जैसा कि मैंने यहाँ बताया कि एहसान अली की घर वाले राजो या करीम खान जैसे नेक आदमी हैवानियत के सारे दबावों को झेलते हुए मानवीयता बनाए रखते हैं। तो हरनाम सिंह सबसे पहले शरण लेता है एहसान अली के घर। सबसे पहले शरण लेता है एहसान अली के घर, फिर उसके बाद शरण लेता है जलालदीन के जलालदीन के यहाँ। तो किसके किसके यहाँ शरण लेता है? एहसान अली और जलालदीन। ये सब जो तथ्य बताए जा रहे हैं ये किसी गाइड में नहीं मिलेंगे। अगर आप नए हैं, पहली बार चैनल पर हैं, पहली बार देख रहे हैं, तो इन तथ्यों को ध्यान दीजिए। ऐसे ही तथ्य परीक्षा में पूछे जाते हैं, ऐसे ही तथ्य परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। हमारे यहाँ जो मूल किताब है, मूल किताब से पढ़ाया जाता है। इस उपन्यास में कांग्रेस के कार्यकर्ता कौन कौन है? तो कश्मीरी लाल हैं, जरनैल हैं, शंकर लाल हैं, देशराज हैं आदि के साथ साथ प्रधान जी भी हैं जिनका नाम है लक्ष्मी नारायण। प्रधान जी कौन है? तो लक्ष्मी नारायण है। प्रधान जी का क्या नाम है? लक्ष्मी नारायण। तो इस तरीके से भी प्रश्न बन सकता है। अब तमस उपन्यास के प्रमुख अंश और कथन की अगर बात करें तो एक बार चमड़ा साफ करते हुए सुअर की चर्बी की बात चली थी, तो नत्थू के साथी ने, भीखू ने, नत्थू का साथी कौन है? भीखू। उसने कहा था, जब ये सुअर मार रहा होता है नत्थू, तब उसको याद आता है भीखू की बात और कहता है मुझे याद आया एक बार चमड़ा साफ करते समय हमारा मित्र था भीखू ने कहा था कि सुअर की पिछली टांग पकड़कर सुअर को उल्टा लटका दो, गिरा हुआ सुअर जल्दी से उठ नहीं सकता, फिर उसके गले की नस काट दो, सुअर मर जाएगा। मुराद अली ने नत्थू से क्या कहा था? क्या कहकर पाँच रुपए दिए थे सुअर मारने के लिए? क्या उससे ये कहा था कि केलों वाली मस्जिद की सीढ़ियों पर फेंकना है? नहीं, मुराद अली ने तो बहाना बनाया, ये कहा नत्थू से कि हमारे सालोतरी साहब को एक मरा हुआ सुअर चाहिए डॉक्टरी काम के लिए, तो इस बहाने से नत्थू से ये काम करवाया गया। सुअर मारने के लिए मुराद अली नत्थू को पाँच रुपए दिए थे। कांग्रेस की प्रभात फेरी हो रही थी जिसमें बख्शी जी भी शामिल थे। तब अजीज कहता है कि मुल्ला मियाँ मिसालची तीनों एक समान। कौन कौन? तो मुल्ला मियाँ और मिसालची, जो मिसाल देते हैं, मिसालची मतलब मिसाल देने वाले, उदाहरण देने वाले, हर बात का उदाहरण देकर जो समझाते हैं लोग। तो मुल्ला मियाँ मिसालची तीनों एक समान, लोका तू दर्शन चाड़ना आप हन जान। तो ये किसका है, किसकी पंक्ति है? अजीज की है। अब बख्शी जी नज़दीक पहुंच जाते हैं, अपनी सफाई में कह रहे हैं कि देखिए भाई मुझे देर हो गई इसलिए क्योंकि रात में देर से नींद आई और सुबह नींद खुली नहीं। और पूछते हैं क्या मास्टर रामदास नहीं आया? तो अजीज फिर कहता है कि वो ऐसे थोड़ा आएगा, अपनी गाय दुहकर आएगा।
इससे पहले थोड़े ही आएगा वो। जब तनख्वाह बढ़ा, बढ़वानी थी तब तो रात को ग्यारह बजे बुलाओ तुरंत आ जाता था, अब तो तनख्वाह बढ़ गई, अब उसकी क्या गरज पड़ी है जो वक्त पर आ जाए। तो मेहता जी बख्शी जी से कहते हैं, मैंने कहा था चार बजे का वक्त देना ठीक नहीं है प्रभात फेरी के लिए। जर्नैल लेफ्ट राइट करता हुआ आगे बढ़ रहा है। तिरंगा कश्मीरी लाल ने उठा रखा है। तिरंगा कौन उठा रखा है ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तमस उपन्यास में तिरंगा कौन हाथ में उठाए है? कौन हाथ में तिरंगा उठाए है? कश्मीरी लाल। और रामदास गाता है, जरा भी लगन आज़ादी दी लग गई जिन्हा दे मन दे बीच, ओह मजनू बड़ फिर दे दे हर सेहरा हर बंदे बीच। तो ये रामदास गाता है। जब नत्थू सुअर को मारकर अपने घर जा रहा था तो एक फकीर की गीत सुनाई देती है। सुबह का समय था, तैनू गाफलर जागनाई चिड़िया बोल रहा है। नत्थू ने एक पैसा निकाला और फकीर के हाथ में दे दिया। तो फकीर ने कहा अल्लाह सलामत रखे, घर भरा रहे, और नत्थू आगे बढ़ गया। नत्थू को याद आया कि इसी इमामदीन मोहल्ले में कहीं मुराद रहता है। मुराद अली किस मोहल्ले में रहता है? इमामदीन मोहल्ले में। ये कौन है मुराद अली? मैंने अभी बताया है, जो पाँच रुपए नत्थू को दे, देता है सुअर मारने के लिए, जो ये कहता है कि हमारे सालोत्री साहब को एक सुअर चाहिए, मरा हुआ सुअर डॉक्टरी के लिए। तो ये मुराद अली कहाँ पर रहता है? इमामदीन मोहल्ले में रहता है। बहुत ही महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा। नत्थू ने देखा मंडली आ रही है, ऊंची आवाज में नारा लगाया जा रहा है, कौमी नारा, वंदे मातरम, बोलो भारत माता की जय, महात्मा गांधी की जय। वहीं दूसरी तरफ गली में एक और नारा चल रहा है, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, कायदे आजम जिंदाबाद। तो ये हिंदू मुस्लिम का जो सांप्रदायिक दंगा था, दो अलग अलग टोलियां हैं, दोनों तरफ अलग अलग नारे लगाए जा रहे हैं। एक आदमी बोलता है उसी से, कहता है कांग्रेस हिंदुओं की जमात है, इसके साथ मुसलमान का कोई वास्ता नहीं है। इसका जवाब मंडली की ओर से एक वृद्ध व्यक्ति ने दिया कि देखो भाई, कांग्रेस सबकी जमात है, हिंदुओं की, सिखों की, मुसलमानों की। आप अच्छी तरह जानते हैं महमूद साहब, आप भी पहले हमारे साथ ही थे। तो ये महमूद ने कहा है कि कांग्रेस हिंदुओं की जमात है, इसके साथ मुसलमानों का कोई वास्ता नहीं। यह कथन किसका है? तो ये कथन है महमूद का। बख्शी जी ने कहा बस कर जर्नैल, चुप भी रहा कर। तो ये जर्नैल ने कहा है, जर्नैल का ये कथन है कि कांग्रेस सबकी जमात है, हिंदुओं की, सिखों की, मुसलमानों की। आप अच्छी तरह जानते हैं महमूद साहब, आप भी पहले हमारे साथ ही थे। यह कथन जर्नैल का है। जबकि महमूद का कथन सबसे ऊपर है कि कांग्रेस हिंदुओं की जमात है, इसके साथ मुसलमान का कोई वास्ता नहीं है। तो जर्नैल ने कहा बख्शी जी से, देखिए बख्शी जी, मुझे कोई चुप नहीं करा सकता, मैं नेताजी सुभाष चंद्र बोस की फौज का आदमी हूँ, मैं सबको जानता हूँ, आपको भी। तो यहाँ पर आप एक तरफ ये जहाँ देख रहे हैं तो एक तरफ जहाँ पर आपको ये देखने को मिल रहा है कि जो रणवीर था, रणवीर, वह रणवीर अपने को शिवाजी की भूमिका में देखता है, शिवाजी की भूमिका में देखता है, तो वहीं जर्नैल जो है वो कहता है मैं नेताजी सुभाष चंद्र बोस की फौज का आदमी हूँ। तो ये दोनों एक दो तीन चार करके भी पूछे जा सकते हैं और दो एक दो कथन मिलाकर, तो इन दोनों को ध्यान रखिएगा। प्रभात फेरी आगे बढ़ती है। बाद में पता चलता है कि केलो वाली मस्जिद की सीढ़ियों पर किसी ने सुअर मारकर फेंक दिया है। पूरे शहर में अफरा तफरी मच जाती है। शहर में सब काम जैसे बटे हुए हैं। कपड़े की ज़्यादातर दुकानें हिंदुओं की हैं, जूते की दुकानें मुसलमानों की हैं, मोटर लारी का काम मुसलमानों के हाथों में है, अनाज का काम हिंदुओं के हाथ में है, छोटे छोटे काम हिंदू भी करते हैं, मुसलमान भी करते हैं। तो ये सब पूरा शहर का दिया गया है। शिवालय का जो बाज़ार है, शिवालय के बाज़ार जो है वो उदास नहीं है, लग रहा है किसी दुल्हन के तरह से उसका चेहरा खिला हुआ है। वहाँ रोज के जैसी रौनक है, कोई अफरा तफरी नहीं है, कोई कह ही नहीं सकता कि कोई तनाव हो गया है। सुनार की दुकान पर अनेक बुरके वाली औरतें बैठी हैं, चांदी का जेवर का खरीद फरोख्त बनवाने की बात ये सब चल रहा है। वहीं पर इब्राहिम इत्र फरोश की भी दुकान है, वो टहलते हुए बेचता है। इब्राहिम इत्र फरोश कंधों और पीठ पर से तरह तरह की बोतल लटकाए गली गली में इत्र फुलेल बेचता रहता है। इधर रणबीर रणबीर हैं, इंद्र नारायण हैं, शंभू हैं, ये सब चर्च के पास इकट्ठा रहते हैं। तभी अचानक गली में किसी के चलने की आहट आती है, किसी के बोलने की आवाज़ आती है, तो रणवीर और शंभू दम साधे दरवाजे के पीछे खड़े रहते हैं। ये वही रणबीर है जो अपने को शिवाजी की भूमिका में देखता है। तो रणबीर और शंभू दरवाजे के पीछे खड़े हैं। इंद्र नारायण को बाहर भेजते हैं कि जाकर देखो कौन है। इंद्र नारायण जब बाहर जाता है तो देखता है कि इब्राहिम इत्र फरोश है। बेचारा बूढ़ा इब्राहिम इत्र फरोश इंद्र नारायण को देखकर कहता है, बच्चा इस तरीके से बलबा है, तुम कहाँ जा रहे हो, कहाँ निकल लिए हो? तो इस तरीके से वो बातें कर रहा होता है। इंद्र नारायण भी उसके साथ साथ चल रहा होता है। इंद्र नारायण चाकू लिए होता है और अंततोगत्वा इंद्र नारायण इत्र फरोश के साथ चलते चलते पीछे से वार कर देता है और इत्र फरोश की हत्या कर देता है। इधर रिचर्ड्स अपनी पत्नी लीजा को घुमाकर घर वापस आता है। तो चिट्ठी डिप्टी कमिश्नर की मिलती कि शहर में हिंदू मुसलमान का विवाद हो गया है। बख्शी जी सुअर की लाश को हटवाते हैं, यानी केलो वाली मस्जिद पर की सीढ़ियों पर जो सुअर की लाश पड़ी थी उसे कौन हटवाता है? बख्शी जी हटवाते हैं, बख्शी जी हटवाते हैं।
और वहाँ पर केलों वाली मस्जिद पर जो फेंका गया था वो किसके द्वारा फेंका गया था? कालू के द्वारा। सुअर को फेंका गया किसके द्वारा? अपना छगड़ा ला, ला, लेकर आता है, उसी पर लाद कर लेकर जाता है और फेंक देता है, तो कालू वहां पर फेंकता है। हत्या कौन करता है? तो नत्थू करता है। सीढ़ियों पर से हटवाता कौन है? बख्शी जी हटवाते हैं। सुअर की हत्या कौन करवाता है? मुराद अली करवाता है। तो इस तरीके से इन सारे तथ्य को आपको ध्यान में रखना है। तब बख्शी जी धीरे से बोलने लगते हैं, शहर पर चील उड़ेगी, आसार बहुत बुरे हैं। इधर वानप्रस्थ जी मंत्रोच्चारण करवा रहे थे, जिसे अंतिम आहुति कहा जाता है। मंत्रोच्चारण के बाद ताली बजाकर वानप्रस्थ जी गा रहे हैं। क्या गा रहे हैं वानप्रस्थ जी? कि सब पर दया करो भगवान, सब पर कृपा करो भगवान। वानप्रस्थ जी फिर पुनः गाते हैं कि फैलाई घोर पाप यहाँ मुसलमीन ने, और नियमत फलक ने छीन ली दौलत जमीन ने। तभी खबर मिलती कि शहर में बलबा हो गया। इस पर वानप्रस्थ जी कहते हैं कि डिप्टी कमिश्नर के पास जाना आवश्यक है, लेकिन लाला जी अपनी रक्षा तो अपने हाथों में है, अपनी रक्षा तो अपने हाथों में है। ये लाला जी कौन है? तो ये प्रधान जी हैं, लाला लक्ष्मी नारायण। ये लाला जी कौन है? लाल हो गया है, सही कर लीजिएगा। लाला जी कौन है? तो ये लाला जी प्रधान जी हैं, लक्ष्मी नारायण, जो मैंने अभी आपको बताया है। मंत्री जी ने कहा आज इतवार है, डिप्टी कमिश्नर नहीं मिलेगा। तो उपन्यास के अंतिम 21वें अध्याय में अमन की मीटिंग बुलाई जाती है, लेकिन अमन की मीटिंग में आए लोग हिंदू मुसलमान आपस में जमीन बेचने की बात कर रहे हैं, उनसे सौदेबाजी की बात हो रही है, लोग आपस में बात कर रहे हैं। तो इधर हयात बख्श रंगून शहर की रंगून शहर की खूबसूरती का वर्णन कर रहे हैं। बाकी इसमें और भी गौड़ पात्र हैं, जैसे नूर इलाही है, पृथ्वी चंद है, मुंशी राम, ऐसे और भी इसमें गौड़ पात्र हैं। लेकिन जो महत्वपूर्ण चीज़ें थी वो मैंने आपको बताया और बहुत ज़्यादा समय भी आप लोगों का नहीं लिया, मात्र आधे घंटे में ये तमस उपन्यास जो आपको बताया गया, जिसे आपने देखा। अब कैसा लगा अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर व्यक्त कीजिएगा, और अगर आप भी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि और भी साहित्य के लोगों को इसका लाभ मिल सके। और अगर आप जुड़ना चाहते हैं, पेड बैच लेना चाहते हैं जिसमें आपको डेली टेस्ट सीरीज मिले, इसी तरीके से डिटेल विडियो लेक्चर डेली मिले, डेली आपको पीडीएफ मिले, डेली आपको लाइव क्लास मिले, तो आप इस नंबर पर संपर्क कर लीजिए। इस पर फ़ोन करिए या मैसेज करिए, व्हाट्सएप करिए, सारी फीस और डिटेल बता दी जाएगी। फीस में अभी छूट चल रही है। बाकी अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर व्यक्त करें कि यह तथ्य, यह वीडियो आपको कैसा लगा, अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर व्यक्त करें। बाकी जो उपन्यास बचे हुए हैं उन उपन्यासों की चर्चा एक एक दिन करके हम लोग पूरा समाप्त करेंगे। अभी जो यूजीसी नेट के पाठ्यक्रम में बचा हुआ है उपन्यास, वो है धरती धन ना अपना, देवरानी जेठानी, आपका बंटी तीन बचा है।
जबकि यूपी हायर के पाठ्यक्रम में आपका बंटी के साथ साथ पुनर्नवा और वयम रक्षाम बचा है। तो तीन तीन दोनों में है तो दो से तीन दिन का समय लगेगा, वो भी आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो कल शायद संभवतः आपको देखते हैं पुनर्नवा उपन्यास और धरती धन्ना अपना उपन्यास दिया जाएगा।